तो थोड़ी साल बाद जो ओपोजिशन के लोग थे जो उसको रिजिस्ट कर रहे थे वो एक बाहर एक रिशी बैठा रहता था उसके पास गया उसने कहां कि पताईए हमें बात समझ नहीं आ रहे हम इस राजा पर मतलब 24 घंटा आकरमन करते हैं जनता इसके खिलाफ है कुछ होता ही नहीं है जितना हम इस पर आकरमन करते हैं ऐसा लगता है कि हम गल्ट जगे मतलब तीर मार रहे हैं तो रिशी नहीं कहा वो काफी मतलब नॉलिजबल था तो उसने कहा देखिए एक्चली बात क्या है यह जो राजा है इसकी आत्मा इसके अंदर नहीं है इसकी आत्मा वहां पे पीछे एक छोटा सा घर है वहां पे एक पिंजडे में एक तोता बैठा है इसकी जो आत्मा है ना वो उस तोते के अंदर है उस तोत जिए राजा खत्म हो जाएगा बहुत इंट्रिस्टिंग कहानी है क्योंकि नरेंद्र मोदी जी के आत्मा अधानी में है तो तक कहीं बैठा है राजा कहीं बैठा है और बहुत समय के लिए सारी कि सारी ओपोजिशन राजे पर टैक कर रही थी मगर असलियत यह है कि राजा राजा ही नहीं है पावर किसी और के हाथ में है अधानी जी के हाथ में है जैसे ही हम अधानी जी को टच करते हैं इंटेलिजन्स एजन्सिज लुपेंग मैं पहले सोचता था नंबर वन प्राइमिनिस्टर नंबर टू अदानी नंबर थ्री अमिच्शा एक्चली गल्थ है नंबर वन अदानी नंबर टू प्राइमिनिस्टर नंबर थ्री हमिच्छा अभी हिंदुस्तान की पॉलिटिक्स हमें समझ आ गई है और अधानी जी बचके नहीं निकल सकते हैं क्योंकि अधानी जी को हमने ऐसे गहरा है तोते को हमने ऐसा पकड़ा है कि वो बचके नहीं निकल सकता है और इसलिए सारा का सारा हो रहा है डिस्ट्रैक्शन पॉलिटिक्स कि देश की निगाः ओपोजिशन की निगाः पिंजरे में बैठा हुआ तोते की और ना चले जाए तो हमें का भी क्लैरिटी है आप देखिए पूरे ओपोजिशन के खिलाव यहाँ पे एपल का नोटिस आता है मैंने इसको थोड़ा आपके लिए बड़ा करके दिखाया है देखिए अच्छे दर देखिए यह तोते का काम है इसमें लिखाया है आपल बिलीव्स यू आर बिंग टार्गेटेट बाइ स्टेट स्पॉंसर्स स्पॉंसर्ड अटैकर्स अब ये मेरे ओफिस में सब लोगों को मिला है वेनु गोपाल जी को मिला है कॉंगरेस पार्टी में लिस्ट बनी हुई है पवन खेड़ा, सुप्रिया, सिताराम यचूरी, अकिलेश यादव, प्रियंका चतुरवेदी, महुआ मोहित्रा रागव चड़ा, टी एस सिंडेव लिस्ट है और ये सारे के सारे किसी ना किसी तरीके से इस मामले में इन्वाल्ट है और देश के युगाओं को मैं समझाना जाता हूँ, बताना चाहता हूँ, यहां हो क्या रहा है आपका ध्यान कभी इधर ले जाते हैं, कभी उधर ले जाते हैं, कभी इधर ले जाते हैं आपके दिल के अंदर गुस्ता पैदा करते हैं और जब आपके दिल में नफरत आती है, गुस्सा आता है, जो आपका भविश्य है जो इस देश की पुंजी है, जो इस देश का धन है, उसको उठाके ये लोग ले जाते हैं अदानीजी को हिंदुस्तान के पोर्ट पक्ड़ा दिये ए, ऐडानीजी के लिए, मुंबाई एरपोर्ट चाहिए था ये सी बि आई इडी का प्रयोग किया,ुंबाई ओरपोर्ट दे दिया ऐग्रिकल्चर में कानून बना धिये ए अदानीजी के लिए food grains की storage उनके हाथ में infrastructure उनके हाथ में आप सडकों पे चलते हो cement उनके हाथ पे उनके हाथ में तो पूरा पूरा देश ये तीन चार लोगों को पकड़ा रहे हैं नुकसान किसका हो रहा है हिंदुस्तान के युवा का हो रहा है आप से ये कहते हैं कि आप जाइए पढ़ाई कीजिए आप जाइए IAS बनिए आप जाइए एंजिनियर बनिए आप में से एक परसेंट एंजिनियर बनेगा एक परसेंट डॉक्टर बनेगा 0.000.000 1% IAS बनेगा तो यह आपको जूटे भविश्य की कवाइदा करते हैं और जो आपका धन है आपके आपकों के सामने आप से छीन के ले जा रहे हैं यह हिंदुस्तान की आज सचाई है कम लोग हैं जो इसके खिलाब लड़ रहे हैं मगर हम डरने वाले नहीं हैं हम लड़ने वाले लोग हैं हम पीछे नहीं हटेंगे जितनी टैपिंग करनी है कर लो कोई फर्ट नहीं पड़ता मुझे तो कोई फर्ट नहीं पड़ता अगर आपको मेरा फोन चाहिए मैं दे देता हूँ आपको ठाके ले लो अब आपके कोई सवाल नहों तो पूछे English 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 अच्छा नहीं Hindi में थोड़ा एक लाइन और Hindustan की जो का जो भविश्य है उसके लिए सबसे जरूरी चीज नियाए है अगर इस देश में इस देश की जनता को इस देश की युवाओं को नियाए ना मिले तो ये देश आगे नहीं बढ़ सकता है और मैंने बहुत बार बुला है और मैं बोलता रहूँगा और मैं हम ये काम करके दिखा देंगे कि कास सेंसिस के बिना इस देश के युवाओं को नियाए नहीं मिल सकता और ये पूरा का पूरा डिस्रैक्शन जो हो रहा है जब अधानी जी पैसा चोरी करते हैं किस से चोरी करते हैं देश की आम युवाओं से चोरी करते हैं पिछलों से चोरी करते हैं दलितों से पो चोरी करते हैं आदिवासियों से चोरी करते हैं जब अधानी जी कोईले में औस्ट्रेलिया में जब नाव चलती है, यहां आती है, जब हो और इंवाइंसिंग करते हैं, तो अधानी जी किसकी जेब से चोरी कर रहे हैं पैसा, जो आप बिजली खरीदते हो, उसमें अधानी टैक्स है, ट्रेन में आप जाते हैं, उसमें अधानी टैक्स है, फ्रेट घू आदिवासियों के जेव से गरीब लोगों के जेव से छोटे वियापारियों के जेव से और पूरा का पूरा ट्रांसफर इनके जेव में हो रहा है in English, in English brother see, there's a beautiful story old Indian story there was a king, very nasty king and he was attacking everybody stealing from everybody everybody was disturbed and his opposition would keep trying to fight him nothing would happen to the man keep attacking, keep attacking, keep attacking and they were very confused, why is nothing happening to this man what is going on and this went on for a couple of years and then after some time, there was this wise man who used to do dhyana outside and so they went to him and they said, what is going on we keep attacking this man every day we attack this man, nothing happens to this man and the gentleman said look, the reason is that this man's soul is actually somewhere else the frame the image is of the king but the soul is somewhere else so they asked him, where is the soul and he said, the soul is there in a village in the corner if you go there is a little cage and inside that cage there is a parrot and if you go and you kill that parrot the king will fall right and that is exactly what is going on here Mr. Narendra Modi's soul is Mr. Adani right and no matter how much we attack Mr. Narendra Modi it doesn't have an effect because the soul is somewhere else and now we've understood this we've understood that the soul is there in the parrot and now we are attacking the soul and that is why all this is going on that is why Apple is sending messages your phone is being targeted by state-sponsored attackers right I used to think that you know, there's a ranking people say press people say number one, number two number one, Mr. Modi number two, Mr. Amit Shah and actually the ranking is slightly different it's number one, Mr. Adani number two, Mr. Modi number three, Mr. Amit Shah the country will soon realize that the Prime Minister is employed by Mr. Adani and works for Mr. Adani right the examples of this are clear Bombay airport airport that is owned by somebody else state-sponsored agencies attack the owner he surrenders the airport to Mr. Adani Mr. Adani is over-invoicing coal from Australia it leaves Australia it arrives in India the prices doubled no inquiry nothing no ED no CBI nothing who's paying for it when we are using electricity poor people of this country using electricity we're giving Adani tax we're going in the railways we're giving Adani tax so it's very clear what is going on right the wealth of the Indian people is being stolen from them they are being divided they are being made to hate each other and while they are angry they are disturbed they are upset Mr. Adani is basically taking over everything in this country he owns most of the channels that are you know whose cameras these most of these cameras I don't know which ones but half of them at least are owned by Mr. Adani so hello hello Mr. Adani I know you don't like this I know you don't like this type of activity but I must tell you that you are creating a huge amount of anger against yourself in this country the common masses of this country are getting to understand what is going on and it's my duty as a politician as an opposition politician to tell the truth about what is happening in India so if you have any questions yeah Anand sir after the gases we are seeing this coming on the phones of several of the congress leaders and opposition leaders so what's your next step whether will you go to take legal recourse or something like this no the look the last inquiry the last pegasus inquiry where I mean my name was also there that sort of disappeared right so that tells you that tells you the situation in the country our job as opposition is to make people understand what is going on and I'm very happy that more and more people are understanding what is going on it's very clear and this is this is clearly a sign of panic right this is clearly I mean this is not just one person this is the whole opposition so this is obviously this this is not done by somebody who's not scared or this is not done by somebody who's honest or who believes in themselves this is the work of criminals of thieves only thieves and criminals would want to do this I don't want to do this I don't want to do this I don't want to do this नहीं तो कुछ अगर शेयर पाएंगी यह शेयर ऐसे आइडिया शेयर नहीं करते हैं टाइम आएगा तो टाइम आएगा तो देखाएंगे अदानी शरकार कैसे बदली जाती है बट आपने बहुत देखिए आपने बहुत गहरी बात बोली है अदानी जी ये मत सोचिए कि अदानी जी सरकार बदलने से भड़ जाएंगे नहीं मगर जिस तरीके का मनोपलाइजेशन हिंदुस्तान में हो रहा है और अदानी जी उसके सिंबल है सबसे बड़े सिंबल है बिलकुल ब्लेटन्ट सिंबल है उससे देश को जबरदस नुकसान हो रहा है उससे हमारी डिमोक्रिसी तूट रही है हमारे लोगों का पैसा चोरी ह हो रहा है हमारे इंस्टिटूशन को लाइट कर रहे हैं तो बीजेपी की सरकार और बीजेपी का जो फाइनांशल सिस्टम है वो डारेक्ली लिंक्त है इंके साथ बट चुनाव जीतने से प्रब्लम रिजॉल्व नहीं होगा प्रबलम रिजॉल्व करने के लिए और दवाई देनी पडे की Mr. Gandhi this side sir this side this sir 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 you've been raising Adani issue and crony capitalism for quite some time now do you firmly believe that this issue is also resonating and echoing in general public and if yes are you going to make this important pole plank in 2024 as you made refer in 2029 I am see you have to understand the where I'm coming from okay I am defending the what I consider to be the idea of India okay I believe a free press I believe independent institutions I believe fair business practices these are all the idea of India and I am defending that idea and I'm defending that idea how with the truth right I have a habit of telling the truth I like speaking the truth it gives me happiness and joy right and that is what I'm doing this is a this is not just a political fight this is not just a fight about as I said about going and winning an election this is a much deeper fight one step is winning an election and I'm confident that you will see in the next state elections the results right but it is a deeper problem we were enslaved please remember all the young people in this country please remember we were enslaved by a monopoly we became slaves of a monopoly it was called the East India Company it was a foreign monopoly it had partners in India and we are being enslaved by a monopoly again so we are fighting actually for the independence of this country many people are not realizing this right now you will come to realize it but what is going on is a continuation of the freedom struggle the fight against monopoly capital which made our country into a slave country and the राहुल जी अब आपको राजा के तोते का भी पता चल गया है और आप के पिछले कुछ सालों से लगातार अडानी के मुद्दे को उठा रहे हैं आपको लगता है कि ये जो लराई है अडानी आप लगातार कहते हैं कि आपको अडानी से प्रॉबलम नहीं है मुनपुलिजम स वो भी एक बहुत बड़ी लड़ाई है जो आपको आगे दरनी है हाँ